प्यारे मित्रों, आज के क्लास में आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन है। मित्रों, आज हम लोग पढ़ेंगे अफवाह या जनप्रवाद। जैसे मनोवैज्ञानिक युद्ध के तीनों हथियार होते हैं, प्रचार, अफवाह या जनप्रवाद, उसके बाद बुद्धि परिवर्तन या मस्तिष्क प्रक्षालन या विचारारोपण या मतारोपण। ठीक है, तो उसमें आज हम लोग पढ़ेंगे, प्रचार पढ़ चुके हैं, आज हम लोग अफवाह पढ़ेंगे। अफवाह आप लोग सब लोग जानते हैं। जैसे अगर देखा जाए तो सामान्य रूप में आप सब लोग जानते हैं कि अफवाह क्या होती है। वही अफवाह जो झूठ भी हो सकती है, सत्य भी हो सकती है, आधी झूठ आधी सत्य हो सकती है। ठीक है, बात शुरुआत थोड़े से हो, बढ़ते बढ़ते और ज़्यादा बढ़ जाए तो अफवाह वही चीज़ें होती हैं जिसमें कोई निश्चित ना तो स्रोत का पता होता है कि किसने इस बात को प्रकट किया, यानी ना तो प्रचार करने यानी उस अफवाह को फैलाने वाला खुद भी जो है संदिग्ध टाइप का रहता है। ठीक है, कुछ पता इससे नहीं चलता। चलिए अब देख लेते हैं इसमें क्या-क्या बातें होती हैं। अफवाह जो होती है इसमें आंखों देखी या कानों सुनी बातें नहीं कही जाती, बल्कि तरह-तरह के विश्वासों और पूर्व धारणाओं के आधार पर झूठी बातें गढ़ ली जाती हैं। जैसे अगर कोई अफवाह, जैसे मान लीजिए कोई अफवाह, पहले हमने सुना है ऐसे ऐसे हुआ था, हमने सुना है ये हुआ है, हमने सुना है अरे उसमें न्यूज आया है, जैसे कहते हैं ना यूट्यूब में कोई भेज दिया है कि जो है बच्चे, बच्चों को कॉलेज मत भेजिए, एक ग्रुप निकला हुआ है बच्चों को पकड़ के उनकी किडनी निकाल ले रहा है, अभी अमेठी में बच्चों की चोटियाँ कट रही थी। तो इससे होता क्या है कि जो चीज़ें अफवाह के रूप में फैलती है, जो अपने प्रियजनों के प्रति कोई खतरा नडरा, वो मंडराने लगता है या नज़र आता है, तो लोग आतंकित हो जाते हैं, डर जाते हैं। तो इसी तरह जो अफवाह ये भी युद्ध का ही एक हथियार, मनोवैज्ञानिक युद्ध का ही एक हथियार होता है, जिसमें विभिन्न प्रकार के अफवाहों के आधार पर जो है शत्रु राष्ट्र के सैनिकों को या फिर शत्रु देश की जनता को उनको भयभीत किया जाता है, अपनी शक्ति को ज़्यादा बताकर या अपनी शक्ति का ज़्यादा प्रदर्शन करके, झूठा हो चाहे जैसे भी हो। ठीक है, कहीं पर वो विजयी नहीं हो रहे हैं, कहीं पर हम उनकी पराजय की सूचना देकर उनका मनोविज्ञान हतोत्साहित करते हैं, मनोविज्ञान क्या बोलते हैं, मनोबल गिराने का प्रयास करते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें अपनाई जाती हैं। ठीक है, जैसे इसकी परिभाषा में जेम्स ड्राबर ने क्या लिखा हुआ है कि जनप्रवाद एक प्रामाणिक कहानी है जो किसी विशेष घटना के होने को एक समुदाय में फैलाती है। ठीक है, किम्बल यंग ने क्या कहा है, अफवाह एक विशेष प्रकार का सुझाव है या किसी काल्पनिक अथवा व्यक्ति से संबंधित कहानी है जो फैलने के साथ साथ बढ़ती भी है। मित्रों, अफवाह जो होती है ये देखा जाए तो जहां पर एक प्रकार से मनोबल को गिराने के काम आता है, वहीं पर कुछ अफवाह ऐसी भी होती है जो सैनिकों के मनोबल को ऊपर भी बढ़ाने के भी काम आता है, सैनिकों का भी, जनता का भी। ठीक है, अफवाह फैलाने वाला ना तो कोई प्रमाण देता है और ना ही उससे कोई प्रमाण मांगता है। बस सिर्फ यही इसी बात बात सिमट जाती है ना कि हमने सुना है ऐसे ऐसे हो रहा है। कुछ अफवाहें फैला दी जाती है, कोई पाकिस्तानी एजेंट आकर जो है भारत के संपूर्ण कुओं में, नलों में ये इसमें जहर मिला रहा है। तो इसका प्रभाव क्या होता है कि जब पानी पीने वाले हमारे देश के नागरिक होते हैं, उनको लगता है कहीं इसमें ना मिला दिया हो, रात में कोई कुआं ताकने नहीं आया था, तो यही बात है, पता नहीं रात में कब मिला के कोई चला गया हो। तो इस प्रकार से जब ऐसी बातें फैलती हैं ना तो राष्ट्र में आतंक भी फैल जाता है, या फिर कभी झूठी बातें फैलाकर राष्ट्र में आतंक फैलाया जाता है, जिससे अगर हम उसको पानी को अगर जहर मानकर पीने लगते हैं तो पानी भी जहरीला बन जाता है। ठीक है, तो मानसिक स्थिति आउट ऑफ कंट्रोल यानी मानसिक स्थिति जो है कमजोर हो जाती है। अब देखिए, अफवाह मुंह दर मुंह फैल जाती है। अफवाह एक बार शुरू हो जाती है तो संक्रामक रोग की तरह बहुत तेजी से फैलती है। अब ये देखना होता है कि अफवाह जो है कितना इंटरेस्टेड है, उसी के अनुसार ये फैलती है। ठीक है, अफवाह या जनप्रवाद फैलाने की विधियां कितनी विधियां हैं? जैसे परस्पर बातों के द्वारा, यानी सामान्य बातों के द्वारा एक दूसरे में जनप्रवाद का प्रसार करना या अफवाह फैलाना, इसका क्षेत्र सीमित होता है। झूठे रेडियो स्टेशनों के द्वारा, उसके बाद झूठे समाचार पत्रों के माध्यम से रेडियो पर झूठे समाचार प्रसारित करना। जैसे आजकल देखते होंगे यूट्यूब वगैरह पे बहुत से झूठे प्रचार आ जाते हैं, चित्र बाहर कुछ दिखा हुआ है, अंदर कुछ हुआ है, किसी को ये लगता है कि व्यूअर बढ़ जाएंगे। ठीक है, इसके कारण भी झूठा प्रचार जो है फैलाने लगते हैं, जो कि बातें एकदम झूठी होती हैं। अफवाह या जनप्रवाद की विशेषताएं, इसमें उत्पत्ति का स्थान ज्ञात ही नहीं होता, यानी कहाँ से शुरुआत हुई है नहीं पता चलता, क्योंकि जो शुरुआत करता है वो भी यही कहता है कि हमने सुना है, हमें ऐसा खबर मिली है। अब किसके द्वारा मिली है ये भी नहीं बता पाता हो। इसमें बातें सर्वथा निराधार तथा असत्य होती हैं। इनका प्रसार तीव्र गति से होता है, इसलिए तीव्र होता है कि ये इंटरेस्टेड बातें होती हैं। जैसे आप लोग देखते होंगे गांव में कोई घटना हो जाती है तो बहुत तेजी से प्रसार होता है, या फिर कोई बातें अगर जो है किसी अपने दुश्मन के प्रति प्रचार करना होता है तो जो अगर उसकी बुराई वाली बातें होती है तो हम बहुत तेज फैलाते हैं, क्योंकि दुश्मन की बुराई करने में सबको अच्छा लगता है। और ये अफवाह जो है फैलने के साथ साथ और भी अनेक रंगों में रंग जाती है। कहने का मतलब तिल का ताड़ जो बना दिया जाता है ना, तिल का ताड़ यानी तिल के रूप में अगर शुरुआत हुआ तो पहुंचते पहुंचते फैलते फैलते ताड़ बन जाता है। अफवाह नियंत्रण की विधियां, मित्रों जहां पर यह बात देखा जाए अफवाह एक हथियार के रूप में प्रयोग किया जाता है दुश्मन के लिए, वहीं अगर अपनी सेना में अपनी जनता में भी अगर दुश्मन हमारा अफवाह फैलाने में अगर सफल हो गया तो उसको नियंत्रित भी करना आना चाहिए, अन्यथा वही होगा जो हम लोग दुश्मन के प्रति करना चाहते हैं। पहले अफवाह नियंत्रण की विधियां कितने तरीके से अपना सकते हैं। पहला नंबर कठोर दंड, जो अफवाह फैला रहे हैं उनके कठोर कार्यवाही होना चाहिए। श्रेष्ठ अनुशासन, जनता एवं सैनिकों को अनुशासित रखना ताकि फालतू कार्यों को वो ना करे, केवल उतने ही से मतलब रखें जितने की आवश्यकता हो।
और देखे जाए तो वही लोग ज़्यादा जो है परेशान रहते हैं जिनको बिना मतलब के कामों से ज़्यादा ज़रूरत रहती है। जहाँ चार छः महिलाएं, चार छः लोग बैठ जाते हैं, वहीं पर फालतू वाली बातें शुरू हो जाती हैं। इसलिए अपने मतलब से मतलब, ज़रूरत से अधिक ना बोलना, ना किसी की सुनना, ठीक है। अगला है परिस्थिति का स्पष्टीकरण देना, अफवाहों को गलत साबित करने का प्रयास पूरा करना चाहिए। आशंका का निवारण, जनता को के किसी भी भ्रम को दूर किया जाए। सूचनाओं का आदान प्रदान, अफवाह वाली सूचनाओं को सूचनाओं के आदान प्रदान के माध्यम से समाप्त किया जाए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं मित्रों चैप्टर आपको जरूर थोड़ा सा समझ में आया होगा। बहुत ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं करेंगे, नहीं तो आप लोग सुनने में आपको दिक्कत होगी। मित्रों लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दिया कीजिए।